Hello and welcome again students, I am Geeta Negi from Navjyoti Global School Mohna. So student, आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ की मैथ chapter-14.smart charts. आज इसी के हम क्वेश्चन के आंसर सॉल्व करेंगे। और आपको क्या पता है ना कि आपका ये लास्ट चैप्टर है, ठीक है, तो इसी को हम आज इसके क्वेश्चन के आंसर सॉल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। हाउ मेनी आवर्स, फर्स्ट आपका find out from your friend the time they spend in a week. अब आपको फिल करना है, ठीक है, इस तरीके से पता करना है। How many hours they watch TV on listening to the radio in a week. अब रेडियो या टीवी हो वीक में कितने कितने लोग बच्चे ऐसे हैं जो जितना और वो सुनते हैं या देखते हैं, वो आपको बताना है, ठीक है। नंबर ऑफ चिल्ड्रन यहाँ पे लिखना है, आपको पता करके लिखना है, ठीक है। जैसे more than six hours, six hour से ज़्यादा कितने ऐसे बच्चे हैं जो सिक्स आवर से ज़्यादा वो देखते हैं, तो हमने क्या लिखा है ट्वेंटी। एंड सिक्स आवर्स में सिक्स आवर्स कितने बच्चे देखते हैं fifteen, five hours fifteen, four hours fifteen, three hours ten children, two hours twelve children, one hour fourteen children. अब zero hours do no do not watch. अब ऐसे भी बच्चे होंगे ना जो बिल्कुल टीवी नहीं देखते हैं ना रेडियो सुनते हैं, तो वो ऐसे बच्चे का भी आपको पता करना है। तो कितने बच्चे हैं, फोर चिल्ड्रंस हैं, ठीक है, जो बिल्कुल भी टीवी नहीं देखते हैं ना रेडियो सुनते हैं, ठीक है। फ्रॉम योर टेबल, अब आपको टेबल से ही आपको ये कुछ क्वेश्चन आपको दे रखे हैं जिसको आपको फिल करना है, ठीक है। Watching TV and listening to the radio, first वाला है dash children spend more than six hour. अब six hours in a week, अब six hours in a week में कितने बच्चे हैं जो सिक्स आवर से ज़्यादा टीवी देख रहे हैं, कितने ऐसे चिल्ड्रन हैं, ट्वेंटी। तो हम इसमें क्या फिल करेंगे, ट्वेंटी। इसी तरह सेकेंड वाला है dash children spend no time at all, यहाँ पे आप एट लिखेंगे, ठीक है, एट ऑल। अब ऐसे कितने बच्चे हैं जो बिल्कुल भी नहीं देख रहे हैं, हमने अभी बताया बात की थी ना, तो जीरो आवर्स वाले जो बच्चे होंगे वो बिल्कुल भी टीवी नहीं देख रहे हैं। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, बिल्कुल टीवी या वो चीज़ें वो अपना टाइम उनमें स्पेंड नहीं कर रहे हैं, तो क्या लिखेंगे हम, फोर चिल्ड्रन, ठीक है, फोर चिल्ड्रन लिखेंगे। थर्ड वाला है most children spend dash hours in a week. तो मोस्ट चिल्ड्रन जो हैं वो कितना आवर्स सुन रहे हैं, स्पेंड कर रहे हैं टाइम उसमें अपना, सिक्स आवर्स से ज़्यादा थे ना जो, मोर देन सिक्स आवर्स, तो मोर देन सिक्स आवर्स यानी कि सेवन आवर्स, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिख देंगे, सेवन आवर्स। इसी तरीके से फोर्थ वाला है dash children spend more than three hours. अब थ्री आवर्स से ज़्यादा कितने चिल्ड्रन हैं जो उसमें अपना टाइम दे रहे हैं, स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है, टीवी देखने में और रेडियो सुनने में। तो आप क्या करेंगे, मोर देन सिक्स आवर्स यानी कि इसको ऐड करेंगे, सिक्स आवर्स से, क्योंकि हमें थ्री आवर्स से ज़्यादा के बच्चे चाहिए ना, fifteen, five hours fifteen, four hours fifteen. तो ये क्या है, ये थ्री आवर्स से ज़्यादा जो बच्चे हैं वो स्पेंड कर रहे हैं। तो हमें इसको क्या कर देना है, ऐड कर देंगे। जब हम इसको ऐड करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, sixty five children spend more than three hours. Three hours से ज़्यादा कितने ऐसे बच्चे हैं जिनके जो अपना टाइम उसमें स्पेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो उसको ऐड करके हम इस तरीके से इसको फिल कर देंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट है हमारा सेकेंड वाला, find out from twenty friends programs they like and dislike and write in a table. अब आपको ट्वेंटी फ्रेंड्स आपके जो हैं उनसे पूछना है कि उनको कौन सा प्रोग्राम पसंद है कौन सा नहीं है। तो हमने यहाँ पे लिखा है काइंड ऑफ प्रोग्राम, यहाँ पे प्रोग्राम्स के नेम लिखे हैं, number of children liking it, number of children disliking it. आप जिनको पसंद है वो यहाँ लिखें, जिनको नहीं है वो सेकेंड वाले बॉक्स में लिखें। तो न्यूज़ कितने बच्चों को, कितने बच्चे पसंद कर रहे हैं, टेन, एंड कितने बच्चे पसंद नहीं कर रहे हैं ट्वेंटी में से, टेन। तो सीरियल्स टू बच्चे पसंद कर रहे हैं एंड एटीन एटीन जो चिल्ड्रंस हैं वो नहीं पसंद कर रहे हैं। Cartoon nineteen and one he children जो है वो क्या कर रहा है, उसको डिसलाइक कर रहा है। Comedy show eighteen childrens like कर रहे हैं एंड टू चिल्ड्रंस डिसलाइक कर रहे हैं। स्पोर्ट्स ट्वेंटी एंड ज़ीरो ऐसे बच्चे हैं जो सभी को क्या है, स्पोर्ट्स पसंद है, ठीक है। इसमें देख रहे होंगे ना आप, ट्वेंटी के ट्वेंटी बच्चों को स्पोर्ट्स पसंद है और जीरो जो कोई ऐसा नहीं है जो डिसलाइक करता हो। अब इसी को लेके आपके क्वेश्चन है, इसी टेबल को लेके। फर्स्ट है आपका which kind of program is liked by most children. Most children किसे कौन से उसको पसंद करें, कौन से प्रोग्राम्स को, तो आंसर में क्या लिखेंगे, most of children like cartoons and sports. Cartoons को देखो कितने बच्चे लाइक कर रहे हैं, नाइनटीन, और स्पोर्ट्स को ट्वेंटी। तो हमने लिख दिया कार्टून्स एंड स्पोर्ट्स। इस तरीके से क्वेश्चन सेकंड है हमारा, which kind of program is dislike by the least number of children. अब ऐसे कौन कौन सा प्रोग्राम है जिसको बच्चे बहुत कम वो कर रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, यानी कि डिसलाइक कर रहे हैं, पसंद ही नहीं कर रहे हैं। तो कौन सा लिख रहे हैं हमने, cartoon and comedy show are disliking by least children. अब देखो कार्टून कितने, वन बच्चा ही जो है उसको पसंद नहीं है और कॉमेडी शो टू बच्चों को ट्वेंटी में से, तो ये क्या हुआ, लीस्ट, ठीक है, बहुत कम जो हुआ। अब थर्ड वाला है how many children like sports program. अब अभी मैंने बताया था ना टेबल को बता के कि जो बच्चे हैं सारे बच्चों को क्या है, स्पोर्ट्स पसंद है। जितने भी हमने ट्वेंटी चिल्ड्रंस लिए हैं उनमें से सबको स्पोर्ट्स प्रोग्राम पसंद है। तो हमने क्या लिख दिया answer, twenty all children like sports programs. तो सारे बच्चों को क्या है, स्पोर्ट्स प्रोग्राम पसंद है।
अब थर्ड है हमारा find out from your classmates and fill the table. आपको अपने क्लासमेट से पूछना है उसके बाद अपने टेबल को फिल करना है। जैसे मेन फ़ूड है, हमने इसमें फ़ूड के नेम लिख दिए, जैसे राइस हो गया, वीट हो गया, मेज़ हो गया, बिस्ली हो गया, रागी हो गया। नंबर ऑफ़ पर्सन, अब जिसको जिसको जो जो वो है, जो ज़्यादा वो पसंद करता है, ठीक है, जो वाला फ़ूड, तो उतने नेम हमने लिख दिए। जैसे number of person twenty five, twenty four, two, three, one, ragi कितने लोग हैं, वन। अब इसी को देखते हुए हमें क्या करना है, अपने क्वेश्चन के आंसर फिल करने हैं। Look at the table and tell. अब टेबल को देखना है, उसके बाद बताना है, ठीक है। फर्स्ट वाला है most children eat food made from. अब मोस्ट ज़्यादा से ज़्यादा चिल्ड्रन क्या खा रहे हैं, देखो राइस, वीट, मेज, बिस्ली, रागी, तो क्या खा रहे हैं, ट्वेंटी फाइव लोग जो हैं वो क्या कर रहे हैं, राइस को खा रहे हैं, ठीक है, तो राइस लिखेंगे। सेकेंड है compare two children who eat rice to who eat wheat are more less equal. अब आपको बताना है कि मोर लेस या इक्वल, कि राइस खा रहे हैं या राइस, राइस और वीट इक्वल खा रहे हैं या लेस देन खा रहे हैं या मोर देन खा रहे हैं। तो क्या कर रहे हैं, most children eat food made from rice than wheat. तो वीट से ज़्यादा क्या कर रहे हैं लोग, राइस खा रहे हैं, ठीक है, तो राइस लिखेंगे आप इसमें। थर्ड वाला है compare to those who eat wheat children eating ragi are most less, ठीक है, अब वीट और रागी में देखना है आपको। Number of children who eat wheat are more than who eat food made of ragi. तो रागी कितने लोग खा रहे हैं, वन, और वीट ट्वेंटी फोर, तो क्या है, वीट ज़्यादा है, वीट को ज़्यादा खा रहे हैं, यानी कि मोर देन, ठीक है। इस तरीके से आप इनको करेंगे। अगर आपको इनमें से फूड अगर चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं, चेंज करके कुछ और नाम लिख सकते हैं जो आप लोग अपने घर में रोज़ खाते हैं, ठीक है, तो वो आपकी मर्जी है। फिर बट आपको उसको पूछना भी है कि अपने क्लासमेट से, जब आप क्लास में जाएँगे उसमें पूछना है, ठीक है। इस तरीके से आप इसको करेंगे, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आया हो। इस तरीके से आप अपना होमवर्क कंटिन्यू करते रहें, ठीक है। And thank you.